Hello friends, let's explore cars के यूट्यूब चैनल का स्वागत है। और आज हम कंपेयर करेंगे Ducati के दो मोस्ट पावरफुल और फेमस बाइक जो कि है streetfighter V4 और Ducati Scrambler, क्योंकि दोनों Ducati के काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स है और काफ़ी अच्छे पावरफुल प्रोडक्ट्स है। पर रेंज की बात करें तो काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है, फीचर्स में भी काफ़ी अच्छे डिफरेंस देखने को मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इन दोनों बाइक में क्या क्या आपको डिफरेंस है, क्या फीचर्स मिलते हैं, सब कुछ आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।
तो Ducati के v4 कैटेगरी में काफ़ी सारे बाइक्स आते हैं, जैसे streetfighter V4, Panigale V4R, Multistrada V4। But आप बात करें पर्टिकुलर streetfighter V4 की तो उसमें स्टैंडर्ड और V4S वेरिएंट देखने को मिलते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो अराउंड 22,15,000 से इसकी एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट होती है V4 स्टैंडर्ड की। और इस बाइक के डायमेंशंस की बात करें तो इसकी लेंथ है 2112 mm, विड्थ है 888 mm और हाइट की बात करें तो 1003 mm है। बट अगर आप सीट हाइट की बात करते हो, जहाँ पे आपकी सीट देखने को मिलती है, तो उसकी हाइट है 845 mm की, तो काफ़ी ऊंची और लेंथ में भी काफ़ी लंबी आपको ये बाइक देखने को मिल जाती है। और बाइक के कर्ब वेट की बात करें तो 201 केजी का इसका वेट देखने को मिलता है। और टॉप स्पीड की बात करें तो 300 प्लस इसकी टॉप स्पीड है, मतलब आराम से 300 प्लस आप इसको भगा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको 1100 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि एक काफी पावरफुल इंजन माना जाता है। बात करते हैं फ्रंट टायर की, तो आपको 120 70 आर 17 इंच का अलॉय व्हील देखने को मिल जाता है विद ड्यूअल डिस्क ब्रेक। और एबीएस की बात करें तो ड्यूअल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है, मतलब ब्रेकिंग भी इस बाइक की काफी मजेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें आपको ड्यूअल डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं ब्रेकिंग के लिए और ड्यूअल चैनल एबीएस भी देखने को मिल जाता है। और आपको एयर फिल्टर भी देखने को मिल जाता है, जो इसके एरोडायनेमिक्स को भी और पावरफुल बना देता है। लाइट्स की बात करें तो आपको एलईडी में पूरा सेटअप देखने को मिल जाएगा डीआरएल्स और हेडलैम्प के साथ, और दोनों ही एलईडी में देखने को मिलेंगे। और टर्न इंडिकेटर की बात करें तो वो भी आपको एलईडी में ही देखने को मिलते हैं। इंजन की बात करें तो 1100 सीसी का आपको इंजन देखने को मिलता है, जो जनरेट करता है 205 bhp पावर और 123 Nm टॉर्क। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 121 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। और बात करें फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो 16 लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है। और एवरेज की बात करें तो अराउंड 13 से 14 तक की इसमें एवरेज देखने को मिल जाएगी। हाईवे की एवरेज है, सिटी पे थोड़ी कम भी दे सकती है। अब बात करें रियर टायर की तो इसकी साइज थोड़ी अलग है, इसमें आपको 260 आर 17 इसके अलॉय मिलते हैं और सिंगल डिस्क ब्रेक ही मिलती है ब्रेकिंग के लिए। और बात करते हैं अगर रियर लाइट्स की तो वो भी आपको पूरी एलईडी में ही सेटअप देखने को मिल जाएगी। बात करें टेल लाइट या तो आप बात करें टर्न इंडिकेटर की, दोनों आपको एलईडी में ही दिए गए हैं। तो साइड लुक से तो ये बाइक काफी पावरफुल और काफी ज्यादा मस्कुलर दिख रही है और लुक्स भी काफी बेहतरीन देखने को मिल जाते हैं इस बाइक में। यहाँ पे आपको एयर फिल्टर देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक तरह से एरोडायनेमिक का भी काम करते हैं ये बाइक की स्पीड को और ज्यादा बढ़ाने में। यहाँ पे काफी सारे बटन्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे हैजर्ड लाइट का बटन, पासिंग लाइट का बटन, लाइट्स ऑन करने के बटन। और इस बाइक में आपको कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूलिंग सिस्टम देखने को मिलता है।
साथ ही साथ इस बाइक के साथ आपको काफ़ी सारी एसेसरीज भी मिलती है, जैसे shoes, cap, cup, T shirts, jacket, काफ़ी सब। तो आप वो भी चेक कर सकते हो अगर आप शोरूम विजिट करते हो तो। तो बात करें यहाँ पे आपको गियर सिस्टम की, तो सिक्स स्पीड का आपको मैनुअल गियर सिस्टम देखने को मिल जाता है। और इंजन की बात करें तो 1100 सीसी का आपको इंजन देखने को मिलता है। फोर सिलेंडर का आपको इंजन देखने को मिलता है, मतलब एक काफ़ी पावरफुल इंजन इस वाले मशीन में आपको दिया गया है। और बात करें रियर सस्पेंशन की, तो वो आपको एल्यूमिनियम में देखने को मिलने वाले, मतलब जिसकी क्वालिटी अच्छी रहने वाली है और रस्टलेस रहेगी, मतलब उसमें जंक लगने की प्रॉब्लम भी नहीं होने वाली। और यहाँ पे काफ़ी सारे बटन्स दिए गए हैं और यहाँ से आप व्हीली को भी कंट्रोल कर सकते हो, मतलब उसके भी डिफरेंट मोड दिए गए हैं, तो आप समझ सकते हो कि इस बाइक का पिकअप कितना जोरदार होगा। यहाँ पे बीच में आपको डिजिटल में एमआईडी देखने को मिल जाएगी, लिक्विड कूलिंग के लिए सिस्टम मिल जाएगा और इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक आपको बाइक मिल जाती है और इसमें भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलने वाले हैं एमआईडी में। फुली डिजिटल आपको एमआईडी स्क्रीन देखने को मिल जाएगी विद ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। यहाँ से आप बाइक को स्टार्ट कर सकते हो। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो अराउंड सिक्सटीन लीटर की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और सीट्स की बात करें तो वो भी आपको काफ़ी वाइड देखने को मिलने वाली है। यहाँ पे आपको डुकाटी की बैजिंग भी देखने को मिल जाएगी। तो काफ़ी बेहतरीन बाइक ये आपको देखने को मिलती है। अगर आप एक स्पोर्ट्स बाइक लवर हो तो काफ़ी बेहतरीन फीचर के साथ ये आपको बाइक देखने को मिलने वाली है। और फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको दो ट्रिप मीटर मिलेंगे, gear indicator, low fuel, low battery और लो ऑयल का भी इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा। ऑटो हेडलाइट मिलेगी एलईडी में, mobile connectivity, GPS, stand alarm मिलेगा, मतलब अगर आपका साइड स्टैंड एक्टिवेट होगा तो उसमें भी आपको बीप का अलार्म देखने को मिल जाएगा। कॉल और एसएमएस अलर्ट भी मिलेंगे। तो काफ़ी फीचर्स भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं।
तो Ducati scrambler में आपको काफ़ी सारे अलग अलग वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि Icon, 1100, night shift, full throttle. और पर्टिकुलर आप इस वेरिएंट की बात करें तो यह है अर्बन मोटार्ड। और इंजन की बात करें तो अलग अलग वेरिएंट में आपको अलग अलग इंजन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं, पर सिर्फ ओनली दो ही इंजन ऑप्शन आपको अवेलेबल होते हैं। एक है एट ज़ीरो थ्री सी सी का और एक है one zero seven nine C C का। मतलब सिर्फ इलेवन हंड्रेड वाले वेरिएंट में आपको ग्यारह सौ सी सी का इंजन देखने को मिलता है, बाकी सब में आपको एट ज़ीरो थ्री सी सी का इंजन देखने को मिलता है। बात करें scrambler अर्बन मोटर की तो उसमें आपको एट ज़ीरो थ्री सी सी का इंजन देखने को मिल जाएगा, seventy one B H P power और सिक्सटी सिक्स एन एम टॉर्क के साथ। और बात करें इसकी ओवरऑल लेंथ की तो इक्कीस सौ एम एम की इसकी लेंथ देखने को मिल जाती है। और सीट हाइट की बात करें तो सेवन एटी फाइव एम एम की आपको सीट हाइट देखने को मिल जाती है। और एक यूनिक प्रोडक्ट है, ये काफ़ी कम लोग खरीदते हैं अर्बन मोटार्ड, क्योंकि काफ़ी पॉपुलर है इलेवन हंड्रेड और नाइट शिफ्ट, क्योंकि इसमें आपको कम इंजन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है। तो बात करें फ्रंट लुक की तो यहाँ पे आपको हेलोजन में लाइट्स देखने को मिल जाती है, येलो कलर की लाइट्स मिलेगी। और यहाँ पे टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे मड गार्ड भी देखने को मिल जाएगा रेड कलर में, और ये काफ़ी अच्छा कलर आपको देखने को मिलने वाला है। टायर की बात करें तो वो आपको एल्यूमिनियम में देखने को मिल जाएगा, अलॉय व्हील देखने को नहीं मिलते। और इसमें आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं। बात करें सस्पेंशन की तो अपसाइड डाउन कायबा फोर्टी वन एम एम का आपको फ्रंट सस्पेंशन देखने को मिलता है। और टायर साइज़ की बात करें तो काफ़ी चौड़े आपको टायर देखने को मिल जाते हैं। अलॉय व्हील्स नहीं मिलते, सिर्फ यही प्रॉब्लम है, क्योंकि ऑफ रोडर में अलॉय व्हील्स ज़्यादा काम आ जाते हैं इसके वेरिएंट के कंपेयर में।
बात करें साइड लुक की तो यहाँ पे आपको scrambler की बैजिंग देखने को मिल जाती है और डुकाटी की भी बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे आपको इंजन देखने को मिल जाएगा जो कि एट जीरो थ्री सी सी का इंजन आपको मिल जाएगा। गियर की बात करें तो six speed manual gearbox आपको देखने को मिल जाते हैं। और बात करें इंजन की तो इसमें आपको एवरेज उन्नीस किलोमीटर की देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको ड्यूअल साइलेंसर पे देखने को मिल जाता है। रियर टायर की बात करें तो उसमें भी आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है। ड्यूअल चैनल एबीएस इसमें आपको ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाती है और रियर टायर की साइज़ फ्रंट टायर से आपको काफ़ी बड़ी देखने को मिलने वाली है और यहाँ पे आपको चेन भी देखने को मिल जाएगी। स्पीड की बात करें तो काफ़ी अच्छी आपको स्पीड देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको टेल लाइट मिल जाएगी और डुकाटी की बैजिंग देखने को मिल जाएगी सीट पे और यहाँ पे टर्न इंडिकेटर भी आपको हेलोजन में ही देखने को मिलते हैं। तो पूरा सेटअप आपको हेलोजन में ही देखने को मिलता है इस वाले बाइक का। और लुक की बात करें तो काफ़ी अच्छी लुक आपको देखने को मिल जाएगी। आपको लगेगा ही नहीं कि एक ऑफ रोडिंग बाइक है। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप और हेजर्ड लाइट का बटन देखने को मिल जाएगा। बीच में आपको एमआईडी मिल जाएगी जो कि पूरी डिजिटल है, टच स्क्रीन नहीं है बट इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिजिटल में देखने को मिल जाएगी। यहाँ से आप अपना बाइक को ऑन ऑफ कर सकते हो और यहाँ पे आपको लाइट्स के कंट्रोल, टर्न इंडी के कंट्रोल और हॉर्न के कंट्रोल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे फ्यूल टैंक है जिसकी कैपेसिटी की बात करें तो साढ़े तेरह लीटर की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और बात करें इंजन की तो एट हंड्रेड थ्री सी सी का इंजन मिलता है जो सेवेंटी वन बी एच पी पावर और सिक्सटी सिक्स एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। तो काफ़ी अच्छी पावरफुल बाइक आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। Six speed manual gear box आपको इस वाले बाइक में देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको डुकाटी की बैजिंग मिल जाएगी। सस्पेंशन की बात करें तो वो भी आपको काफ़ी पावरफुल और अच्छे देखने को मिलने वाले हैं। और फीचर्स की बात करें तो इसमें कोई ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलते, सिर्फ आपको ड्यूअल चैनल एबीएस ब्रेकिंग देखने को मिल जाएगी और दो डबल डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। डिजिटल आपको एमआईडी देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा कोई खास फीचर्स आपको इस बाइक में देखने को नहीं मिलने वाले। और वेरिएंट्स की बात करें तो आइकॉन, नाइट शिफ्ट और फुल थ्रोटल, इन तीन में आपको 803 सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा और पावर फिगर्स की ऑलमोस्ट सभी सेम ही देखने को मिलने वाले। एक और वेरिएंट आता है डुकाटी का 1100 जिसमें आपको 1079 सीसी का इंजन देखने को मिलता है जो जनरेट करता है 84 बी एच पी पावर, मतलब वो scrambler का सबसे पावरफुल वाला वेरिएंट आपको देखने को मिल जाता है scrambler 1100। तो ये था कुछ scrambler की पूरी डिटेल। आपको काफ़ी अच्छी आपको इसमें डिज़ाइन देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छा पावर देखने को मिल जाता है। प्राइसिंग की बात करें तो इसकी अराउंड प्राइस है thirteen lakh rupees Indian price की बात करें तो। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है, अगर आपको बाइक के शौक है तो आप ये बाइक देख सकते हो। अगर आपको डुकाटी का streetfighter V4 का वीडियो देखना है तो वो भी आप जाके चेक कर सकते हो, क्योंकि उसमें भी हमने काफ़ी अच्छा आपको इन्फॉर्मेशन दी है ducati v4 के बारे में। और और आपको काफ़ी सारे एसेसरीज भी देखने को मिल जाते हैं इस वाले शोरूम में, जैसे डुकाटी की जैकेट हो गई, कैप्स हो गए, मग्स हो गए, का, काफ़ी सारे कप्स है, ग्लव्स है, सॉक्स है, शूज़ है, काफ़ी सारे आपको अच्छे अच्छे एसेसरीज भी देखने को मिल जाती है। तो शोरूम का पूरा एड्रेस डिटेल और कॉन्टैक्ट डिटेल हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, तो वो भी आप ज़रूर विजिट कर सकते हो। और इस शोरूम में आपको सिर्फ डुकाटी नहीं, आपको कोई भी बाइक खरीदनी हो या कोई भी कार खरीदनी हो तो आप इस शोरूम में विजिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारी बाइक्स मिल जाएगी, जैसे डुकाटी, जावा, ट्रियम्फ और भी काफ़ी सारी।
एक्टिवा भी आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ आपको कोई भी कार खरीदनी हो, चाहे ह्यूंडई की, होंडा की हो, सुजुकी भी है, तो ये भी वो लोग अवेलेबल करवा देंगे, तो आप उनको ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हो। अहमदाबाद और मेहसाणा दोनों जगह पे इसका आपको शोरूम देखने को मिल जाएगा। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये बाइक खरीदनी हो तो शोरूम का पूरा डिटेल हमने आपको एड्रेस के साथ और कॉन्टैक्ट डिटेल के साथ स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। टिल then bye bye, जय हिंद।